Assalamualaikum, Hello Readers, कैसे हैं आप उमीद करते हूं कि आप सब बिल्कुल कहा दिया से होंगे, कि मेरे नावल अच्छे लग रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंस में अपनी राय का इसार भी ज़रूर कीजिएगा, इसको कम्प्ल नहीं वो गारी से निकलता सीधा घर के सामने जा खड़ा हुआ, दर्वाजा हलका सा खुला था, वो हाथ से दर्वाजे को धकेलते वोई अंदर दाखिल हुआ, घर में खामोशी का राज था, आगे बढ़ता दाई जानी बने कमरे के पास से गुजर ही रहा था कि उसे सिस् आई नूर का आँसों से तर चहरा देखते ही वो जो बेक्तियार होकर उसकी तरफ कदम बढ़ा रहा था, उसकी सुर्ख होती आँखों के तासुराद देखकर कदम खुद बाखुद वोही रुख गए, क्या ये मुझे अपने बाप की मौत का जिमेदार समझ रही है, रहीम के जरीए उसे मालूम हो गया था, असलम को किसी ने जहर दिया, मगर उसकी मौत का जिमेदार उसे ही समझा जा सकता है, ये उसने सोचा ही नहीं था, नूर मैं, अभी वो आगे बोली रहा था, कि कब से आती आवास पर रुख गया, कोई पीछे कड़ा उसे सवाल कर रहा था कौन हो और यहां क्या कर रहे हो, मरदाना अवास पर करदम ने पीछे मुर कर देखा, तो रुख सार बेगम के साथ एक नौ उमर लड़की को खरा देख कर चोंका, वो चेहरे से ही 15-16 साल का लड़का लग रहा था, लेकिन सुनने वाला उसकी अवास सुनकर अंदाजा नही उसकी भारी अवास से किसी भरपूर मर्द का ही गुमान होता रहा, तुम, रुख सार बेगम को उसे यहां देखकर हिरान ही हुई, आप इस आदमी को जानती है, हाँ हाँ आदी वो, रुख सार बेगम को समझ ना आया, उससे क्या जवाब दे, उधर कर दम उनके आदी कहने पर चौंग उठा था, उस लड़की को गोर से देखते, एक दम उसे पश्टावे ने आन गेरा था, आई नूर के साथ अपना कर रात कर रवय है, याद करके उसे नदामत महसूस होई, तो उसका फून आ रहा था कल रात, लेकिन यह है कौन, तुम कौन हो, सोचने के साथी क करदम ने सवाल दागम, यह सवाल मेरा है, तुम कौन हो, अहाँ, बेटा, यह अदील है, नूर का भाई और यह अदील करदम दा, मेरा मतलब यह करदम है, नूर का शोहर, बात भी गड़ती देख, रुकसार बेगम ने फौरन ता आरूप कराया, करदम जहा है, उसे देख अदील शौक्ट सा कभी, उसे तो कभी आईनूर को देख रहा था, आपी क्या यह सच है, उसने आईनूर को मुखातिब किया, जो उन सब से बेनियास बैठी आसू बहा रही थी, वो बगएर कोई जवाब दिये, उटका कमरे से बहा निकल गई, आपी, आपी, अदील फौर उसे देखने लगी, जो पैसों की खातिर उसकी जान लेने जा रहा था, आज खड़ा उसकी मौत पराजारे अफसोच कर रहा था, उनके इस तरह देखने पर कर्दम को अपना आप एहम काना लगा, बस बेटा जैसे अल्ला की मर्जी, रुक्सार बेगम अपनी हैरत पर काब को सजा दे, कर्दम की बात पर रुक्सार बेगम मुस्कुरा दि, नहीं बेटा? हम इनसान कौन होते एंक किसी को सजा देने वाले, ये इक्तियार तो सिर्फ अल्ला की हाथ में है, वो बेतर सजा तजबीश करेगा, अस्सलля की कात्लों की, रुक्सार बेगम की बात पर व ख हलो खुद को अंदर आते ही रुखसार बेगम ने आईनूर को पकड़ा जो अदील को धक्के देते हुए कमरे से निकाल रही थी आप ही ये क्या कर रहेंगे मैं भाई हूँ आपका अदील बेवसी से बोला इस भाई लफज के साथ सुतेला और नाजायज अलफास लगाना मत बूला करो आईनूर की बात पर वहां मजूद सारे नफूस शस्तर रह गए अदीर आँखों में आशु लिए कमरे से बहा निकल गया इतनी तकलिब आईनूर के लफजों ने नहीं दी थी जो अब जमीन पर बैठी आसु बहा रही थी करदम चलता हुआ आईनूर के पास आया उसके कंदे पर हात रखा तो आईनूर ने सर उठा कर देखा करदम को देखकर वो बेकाबू हो गी और उसके सीने से चा लगी और जारों का तार होने लगी करदम ने भी अपने दोनों बाजू को उसके गिर्द बांध लिये और आईनूर को अपने सीने में चुपाने लगा अब उसने फैसला कर लिया था कि उसे आगे क्या करना है सौफे पर बैठा धीरे धीरे शराप के घून भर रहा था असलम के घर से वह कुछ देर पहले वापस आया था करदम सोचता वहा उटकर खिड़की के सामने जाकर खड़ा हुआ गिलास अभी भी उसके हाथ में ही था नूर का भाई वो भी सुतेला पता नहीं इस लड़की से जुरे और कौन से राज सामने आना बाकी है उसकी जात एक पहली सी है जिसको हल करना इंतिहाई मुश्की लगता है करदम बड़बडाते हुए शराब के गून लेता उफक पर नजर आते महताब को देखने लगा जिसके नूर में वो आईनूर को तलाश कर रहा असलम के इंतकाल को तीन दिन गुजर चुके थे आईनूर अब भी उदर ही थी उस दिन के बाद सी करदम दुबारा नहीं आया था मगर आज उसने सीमा खाला के जरीए आईनूर तक पहगाम पहुँचा दिया तकि रहीम आज उसे लेने आ रहा है उसके साथ आप घर वापस आ जाए मगर अदील को जैसे ही बात का इल्म हुआ वो उसके सर पर जा पहुँचा और अब दिन वाईनूर की कमरे में मजूद मसलसल उसे समझाने की कोशिश कर रहा था आप इस समझती क्यों नहीं है अब आप उस चस के पास वापस नहीं जाएंगी मैंने तुमसे तब भी कहा था आदी अब भी कह रही है मेरे मामले में दखल अंदाजी मत करो मुझे इतना घुस्ता ना दिलाओ के आप फिर मुझे ना जाए जो सो तेरा भाई बोल दे यही कहना चाहती है ना आप अदील फोरण उसकी बात कारता हुआ बोला वो बैट पर बैटी बस उसे घूर कर रहे दे देखो आदी वो जो भी है जैसा भी है अब मेरा शोहर है मुझे अब उसके साथ ही रहना है तिम समझते क्यों नहीं अदील खामोश करा उसे देखता रहा फिर आइस्ता से पूछा आप उसको पसंद करने लगी है अपकी बार खामोश रहने की बारी आई नूर की थी कुछ पल खामोशी से उसे देखते वो नस्रे चुराते हुए बोली हाँ कौन सी ऐसी बीवी होगी जो अपने शौर को पसंद नहीं करेगी लेकिन मैं सिर्फ आपकी बात कर रहा हूँ किसी दूसरे की नहीं तुम मेरे मामलात में मत पड़ो वो जुंजला उठी आप ही आप समझती क्यों नहीं मैं आपको खो नहीं सकता अगर उस आदमी ने आपको कोई नुकसान भुचा दिया तो मैं क्या करूँगा उसके लहजे में कुछ बेबस सा था तुम फिकर नहीं करो वो जल्द ही मुझे इस रिष्टे से अजाद कर देगा फिर मैं वापस तुम लोगों के पास आ जाओंगी ये कहते हुए उसे अब खुद भी यकिन नहीं दा के वाकई क्या वो वापस आ जाएगी वो बस सोच के रह गई और नरह मुस्कुराहत होंटर बे सजाए अदिल को देखा जो का आँखों में उमीद लिये उसे ही देख रहा था तुम जाकर अपनी पढ़ाई करो मैं जरा मामा से भी मिल लो वो मुस्कुरा कर कहती कमरे से बहा निकल गई अदिल बेबसी से बरबराते वो ही वे बैट पर लेड़ किया नुखसार बेगम जहुर की नमाज अदा कर रही थी जब वो खामोशी से कमरे में आ बैटी और उनकी नमाज मुकमल होने का इंतजार करने लगी नुखसार बेगम ने सलाम पेड़ा और चैरा मोड कर उसकी तरफ देखा जो बैट पर बैटी यक टुक उन्हें ही देख रही थी वो दुआ मांगकर जाए नमाज को उठाकर रखती उनके पास आकर बैट गई क्या हुआ कुछ नहीं उसने नफी में सर हिलाया फिर मैं चाहती हूँ अब आप अदील के साथ कराची वापस चले जाए आप यहाँ कुछ नहीं रखा वो दुख से बोली और बार बार पलके चपकाती आँकों में अमंड आने वाले आशों को पीछे धरकेलने लगी रुखसार बेगम का गम भी कम नहीं था वो उसे देखते वे बोली और तुम मैं भी आ जाओंगी बाद में क्या वो तुम्हें अब वाबस आने देगा उनके सवाल पर उसे नस्रे चुनाएं पता है नूर जब मैंने पहली दफा उसे देखा तो उसकी आँखों में तुम्हें हासिल कर रहेगी चाहती मगर अब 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 उन आँखों में तुम्हारे लिए करदम बजाने की आवाज है लगता है वो आगए मैं चलती हूँ आईनूर की कहने पर रुखसार बेगम ने असपात में सर ही लाया वो उनसे मिलकर गारी की जानी बढ़ गए तुम यहां क्या कर रहे हो करदम घर पर ही मजूद था जब गफार ने आकर उसे पाशा की आने की इतला दी कुछ जरूरी बात करने थी करदम दादा पाशा उसके मकाबिल आकर बोला करदम ने एक नजर गोर से उसको देखा फिर सोफे पर बैठने का इशारा कर दिया खुद भी उसके सामने वाले सोफे पर बरजमान हो गया कहो क्या कहने आयो मैं यहां तुमको खबरदार करने आया हूँ उसकी बात पर करदम ने हैरानी से उसे देखा जानते भी हो किस से क्या बात कह रहे हो बहुत अच्छे से जानता हूँ मैं इस पर करदम दादा से मुखातिव हो पाशा इतमेनान से बोला और जेव से मुबाइल निकाल कर उसके सामने किया क्या? इसमें जमशेद की वीडियो है हमारे जगरे की बात वह मेरे पास आया था तक ही वह मेरे साथ मिल कर तुम्हे नुकसान पहुंच जा सके पाशा ने कहा कर वह वीडियो चला दी जमशेद और पाशा की गुफ सबूजिस में बहुत सफाई से रदों बदल कर जमशेद के खिलाफ पर दिया था इस नौवल का अगला हिसव मेरी अगली वीडियो में और अगर आपको मेरा ये नावल पसंदार है था फ्लीज मेरे चैनल को लाए कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कॉमेंट्स में अपनी राह का इसाल भी जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे और भी बहुत बज़ अच्छे से नॉवल हैं उनको भी कम्प्लीट वाज कीजिए कि अपना ख्यार रखेगा अलाव